हेलो फ्रेंड्स, मैं शालिनी और आज हम बना रहे हैं।
घर की बनी हुई आटा ब्रेड से कटलेट्स। ये कटलेट्स टेस्ट में अब अच्छे बनेंगे और कभी आपके फटेंगे भी नहीं। ये मेरी होममेड ब्रेड है। दो दिन पहले ही मैंने इसकी recipe अपलोड की हुई है विदाउट ईस्ट और विदाउट ओवन। इसी ब्रेड से मैंने ये कटलेट्स बनाकर तैयार किए हैं।
तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। कुछ करौंदे, हरी मिर्च और अदरक के टुकड़े ले लें। साथ में डाल दें इसमें थोड़ा सा जीरा, धनिया पाउडर और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, साथ में थोड़ा सा काला नमक,
सफ़ेद नमक और पानी डालकर इसकी चटनी बनाकर तैयार कर ले। फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। करौंदे की चटनी तैयार है। अब ले लीजिए आठ आटा ब्रेड की स्लाइसेस। ये मेरी होममेड ब्रेड है, विदाउट ईस्ट और विदाउट ओवन मैंने जैन ब्रेड बनाकर तैयार की है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आपको ज़रूर से ये देखना चाहिए, आपको बहुत पसंद आएगी। बहुत इजी वे में मैंने ये ब्रेड बनाई है। अब साथ में डाल दीजिए इसमें कुछ उबले हुए मैश्ड आलू। तो मैंने यहाँ पर चार उबले हुए आलू को अच्छे से मैश कर कर इसमें डाला है। अब डालेंगे इसमें अदरक हरी मिर्च का पेस्ट, ये लगभग तीन बड़े चम्मच है। कुछ सिंपल से मसाले इसमें डाले जाएंगे, जैसे सौंफ, यहाँ मैंने दो बड़ी चम्मच दरदरी कुटी हुई सौंफ डाली है। साथ में दो बड़े चम्मच धनिया पाउडर डाल दीजिए। लाल मिर्च पाउडर आप अपने स्वाद के अनुसार डालें, क्योंकि पहले ही हम इसमें हरी मिर्च का पेस्ट डाल चुके हैं। अब इसमें नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। सबसे पहले मैंने थोड़ी सी kasoori methi डाल दी है और अब नमक डाल दीजिए। अच्छे से मिक्स कर लें और इसे डो की तरह तैयार कर लें। तो कुछ इस तरह से हमारा ये डो बनकर तैयार है। अब थोड़ी सी पिट्ठी ले लेंगे हाथ में और इसे चिकनी बनाकर हम ओवल शेप में कटलेट्स बना लेंगे। तो इसी तरीके से मैंने कुछ बनाकर तैयार कर लिए हैं, ये देखिए। तो चलिए अब इन्हें डीप फ्राई करते हैं। तो सरसों के तेल को मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है, ठंडे तेल में नहीं डालना है। तेज़ आंच पर गरम तेल में हम इन कटलेट्स को डीप फ्राई करेंगे। यदि ठंडे तेल में डालेंगे तो ये फट जाएंगे। आंच को बिल्कुल भी कम मत कीजिएगा, तेज़ आंच पे ही इन्हें गोल्डन ब्राउन कीजिएगा। तो ये देखिए हमारा कटलेट्स कुछ इस तरीके से बनकर तैयार है और इसी तरीके से हम अपने सभी कटलेट्स बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर जितने आए आसानी से उतने ही डालिएगा, ज़्यादा मात्रा में इन्हें मत डालिएगा। घर की बनी हुई शुद्ध और ताज़ा ब्रेड, साथ में परफेक्ट नापतोल से डाले गए मसाले, जिसकी वजह से इन कटलेट्स का टेस्ट हो जाता है दो गुना। और ये हमारे डीप फ्राई हो चुके हैं, इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। कलर देखिए कितना शानदार कलर आया, मतलब खाने का मन कर रहा है। तो देरी क्यों करते हैं, गर्मा गर्म है तो चलिए इन्हें सर्व करते हैं और खाते हैं अपने टेस्टी करौंदे की चटनी के साथ, साथ में टोमेटो केचप के साथ। और अब मैं आपको इसे खोल करके दिखाती हूँ, क्योंकि जब तक इसे खोल करके नहीं दिखाऊंगी आपको यकीन कैसे होगा कि ये कितने टेस्टी बनकर तैयार हुए। ये देखिए कितने ज़्यादा टेस्टी। तो चलिए इसे फटाफट से खाते हैं। और फ्रेंड्स, आपको यदि आज की ये recipe पसंद आई तो like share and subscribe, comment करना ना भूलें। इसी तरह नई recipe में आपके साथ फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।